Hello friends, मैं मुकेश, आज आपको बताऊंगा कि फोन पे को कैसे इंस्टॉल करना है और UPI ID कैसे बनानी है और सारे बहुत सारे चीजें इस फोन पे को इंस्टॉल करने के लिए हमें सबसे पहले आना होगा प्ले स्टोर पे प्ले स्टोर पे आने के बाद हमें सच माना होगा फोन पे तो फोन पे इंस्टॉल कर लेते हैं जब तक यह इंस्टॉल हो रहा है आपको डाउनलोड करना है तो लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हो नीचे लिंक डाल रखा है वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो अगर आपको वह यहां से नहीं डाउनलोड करना है तो प्ले स्टोर में सच मार के भी डाउनलोड कर सकते हैं तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दिजिगा बस थोड़ी देर लग रही है थोड़ा सा ही टाइम लग रहा है और वो जो लाल वाला बटन उस पर लेकर आया फिर भूचाल मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए इंस्टॉल हो रहा है काफी अच्छी एप है ट्रॉस्टर भी है तो ओपन कर लेते हैं से कुछ ऐसा अच्छा थोड़ी देर वेट करें यहां पर हमें अपना मुबाइल नंबर डालना होगा यहां पर आपके सारे नंबर शो करने लग जाएगा जो आपके पास होंगे यहां पर जब कभी बाइचांस आपने कभी लोग इन किया होगा तो वहां पर लोग इन मांगेगा हम यह बड़ी अच्छी बात करें तब अलाव कर दीजिएगा उसके बाद हमेने चेक बैलनस वाले ऑप्शन में जाना होगा यहां पर एड़ बैंक अकाउंट पे क्लिक करना होगा जो भी बैंक हो आपका जो भी कोई भी यूनियन स्टेट जो मर जी अगर मेरा एटल पेमन बैंक है एटल पेमन बैंक को मैं लॉग इन कर दे रहा हूँ अरे कहना क्या चाहते हो यहां से यह login हो चुका है मेरा पहले से बना हुआ है तो मैं reset upi pin करके आपको दिखा देता हूं कि दुबारा यहां पे ATM काड के last 6 digits डालने हो गये जो कि आप इतल पेमन बैंक की डाउनलोड करके वहां से निगाल सकते हो तो मैं यहां पे ATM के 6 last digit डाल देता हूं और month of expiry डालना है हमें तो month of expiry है वह डाल देता हूं और परसीड पे क्लिक कर देंगा अरी देवा बस ब्लैंक इसलिए हो गया है क्योंकि security वीजन करके OTP आएगा आपको करने के बाद आपको UPI सेट कर लेना है जो भी चार अक्षर का UPI सेट कर लीजिए फिर उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और नीचे डन वाले option पर क्लिक कर दीजिए तो हमारा UPI PIN सेट हो चुका है अब हम किसी को भी पैसा भीज सकते हैं ले सकते हैं बैलन्स च कोड भी आपको दिखा दूँ यहां से आप payment ले भी सकते हो किसी से अगर आपका UPI payment से किसी से लीना है तो वहां से भी आप payment ले सकते हो message आ चुका है कि मेरा add हो चुका है bank account इसमें phone पे में तो वह message आ जाएगा आपको यहां से दिखाता हूँ कि टू mobile पे हम किसी को भी अपने mobile के थूरू जानी phone पे नंबर है तो उस पर डालके हम उसको payment डाल सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं जिसका भी phone पे का होगा टू bank account बैंक में save कर लीजेगा यहां से मेरे save है तो वहां से send करने UPI ID UPI नंबर प यह सब ही यहां से आप बिलकुल आसान और सिंपल तरीके से कर सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं आती है इसमें बहुत सारी सुधाएं है phone पे से और इसमें में एक आपको benefit भी बताऊंगा अगर आप लिंक से download करोगे तो आपको benefit भी मिलेगा तो वह बाद में last में बताऊंगा तो यहां से आपको बता देओं कि सारे ही रीचार्जिस सब कुछ यहीं से यह डार्क मूड ओन करने के लिए बोला है तो डार्क मूड मैं अन नहीं करूँ उपर एक option दिख रही यूपी आपको सेट करना है तो फोन पे कैंसल करके आपको यहां पे सेट कर ले तो मैं बिलक स्कैन वाली option देख रही है उस पे हम क्लिक करके आपको सकते हैं यहां से स्कैन करके वह सारी payment हो जाएगी कोई दिक्कत नहीं आएगी कोई भी परिशानी नहींगे बिल्कु सिंपल और आसान तरीका है यहां पे बहुत सारी services हैं आप देखी सकते हो यहां मैं वालेट चेक क हो तो वालेट में भी ट्रांसफर कर सकते हो वी चार्ज बिल पेज सब कुछ ही यहां से असानी से कर सकते हो मैं यहां पर फोन पे का gift card दिखाने वाला हूँ यह 100 रुपे का gift card जब मैं किसी के referral से डाउनलोड करूंगा तो मुझे 100 रुपे का gift card मिलेगा तो आप भी डाउन